हरे कृष्णा, राधे राधे। एक बार भगवान कृष्ण के मन में आया कि आज गोपियों को अपना ऐश्वर्य दिखाना चाहिए। ये सोचकर जब भगवान निकुंज में बैठे थे और गोपियां उनसे मिलने आ रही थी, तब भगवान कृष्ण अपना चार भुजाधारी रूप प्रकट करके बैठ गए। उनके चारों हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद्म था। गोपियां भगवान को ढूंढती हुई एक निकुंज से दूसरे निकुंज में जा रही थी। तभी वे उस निकुंज में आई जहां भगवान बैठे हुए थे। दूर से गोपियों ने भगवान को देखा और बोली, हम कब से ढूंढ रही हैं और कृष्ण यहाँ बैठे हुए हैं। जब धीरे धीरे पास गई और ध्यान से देखा तो कहने लगी, अरे ये हमारे कृष्ण नहीं हैं, इनकी सूरत तो कृष्ण की ही तरह है, परंतु इनकी तो चार भुजाएं हैं, ये तो वैकुंठवासी विष्णु हैं। सभी गोपियों ने दूर से ही प्रणाम किया और आगे बढ़ गई और बोली, चलो सखियों, कृष्ण तो इस कुंज में भी नहीं हैं, कहीं दूसरी जगह देखते हैं। ये प्रेम है, जहाँ साक्षात भगवान विष्णु भी बैठे हैं, तो ये जानकर कि ये तो विष्णु हैं, कृष्ण नहीं, गोपियां पास नहीं गई। भगवान कृष्ण ने सोचा, गोपियों ने कुछ कहा ही नहीं, अब राधा रानी जी के पास जाना चाहिए। ये सोचकर भगवान कृष्ण वैसे ही विष्णु के रूप में निकुंज में जाने लगे जहां राधा रानी बैठी हुई थी। दूर से ही भगवान ने देखा राधा रानी जी अकेली बैठी हैं, तो सोचने लगे, अब राधा को भी अपना ऐश्वर्य दिखाता हूँ, और धीरे धीरे उस ओर जाने लगे। परंतु ये क्या, जैसे जैसे कृष्ण राधा रानी के पास जा रहे थे, वैसे वैसे करके उनके चारों भुजाएं गायब होने लगी। विष्णु के स्वरूप से कृष्ण रूप में आ गए। जबकि भगवान ने ऐश्वर्य को जाने के लिए कहा ही नहीं, वह तो स्वतः ही चला गया। जब वे राधा रानी जी के पास पहुंचे तब तक पूरी तरह से कृष्ण रूप में आ गए थे। अर्थात वृंदावन में यदि कृष्ण भी चाहें तो अपना ऐश्वर्य नहीं दिखा सकते, क्योंकि उनके ऐश्वर्य रूप को तो वहाँ कोई पूछता ही नहीं। यहाँ तक कि वह ऐश्वर्य तो राधा रानी के सामने ठहरता ही नहीं। राधा रानी जी के सामने तो ऐश्वर्य भी कृष्ण की अनुमति के बिना ही चला जाता है। प्रेम से कहिए जय जय श्री राधे।